तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 84 में हमसे क्या पूछा गया है। A car of weight 20,000 newton climbs up a hill at a steady speed of 8 metre per second, gaining a height of 120 metre in 100 second. Calculate work done by a car and power of engine of car. तो यहाँ पे एक कार का वेट गिवन है जो कि यहाँ पे कितना है, 20,000 न्यूटन है, और वो यहाँ पे 8 मीटर पर सेकंड के रफ्तार से हिल पर चढ़ रहा है। तो वो यहाँ पे कितनी हाइट पर पहुँच गए, 120 मीटर की हाइट पे पहुँच गए 100 सेकंड में। तो हमें यहाँ पे दो पार्ट सॉल्व करने हैं, एक तो हमें यहाँ पे वर्क डन बताना है और एक हमें यहाँ पे पावर कैलकुलेट करके बतानी है। तो करते हैं यहाँ पे इसको सॉल्व। तो सबसे पहले हमें यहाँ पे कार का वेट गिवन है, वो हमें यहाँ पे कितना गिवन है, 20,000 न्यूटन। और यहाँ पे वेट का फॉर्मूला क्या होता है हमारा, मास मल्टीप्लाई ग्रेविटी। ये हमें यहाँ पे कितना गिवन है, 20,000 न्यूटन गिवन है। और उसके बाद हमें यहाँ पे इसकी स्पीड गिवन है जो कि यहाँ पे कितनी है, 8 मीटर पर सेकेंड। तो स्पीड हमें यहाँ पे गिवन है 8 मीटर पर सेकेंड। हाइट हमें यहाँ पे गिवन है 120 मीटर और उसके बाद हमें यहाँ पे टाइम गिवन है 100 सेकेंड का। सबसे पहले वाले पार्ट में हमें यहाँ पे क्या निकालना है, वर्क डन निकालना है। तो मैंने आपको यहाँ पे पहले वाले क्वेश्चन में भी बताया था, अगर कोई भी वेट हम यहाँ पे ऊपर लेके जाते हैं तो हम यहाँ पे पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला यूज़ करते हैं, जो कि हमारे यहाँ पे किसके बराबर होता है, वर्क डन के बराबर होता है। तो पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला हमारे यहाँ पे क्या होता है, एम जी एच होता है, और ये हमारा किसके बराबर होता है, ये हमारे यहाँ पे वर्क डन के बराबर होता है। तो एम जी हमारे यहाँ पे कितना हो जाएगा, 20,000 हो जाएगा, और हाइट हमारे यहाँ पे कितनी गिवन है, 120 मीटर गिवन है। तो 12 को यहाँ पे 2 से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा, 24 आ जाएगा। और उसके बाद हमारे यहाँ पे 5 टाइम्स 0 बच रहे हैं, तो वो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ 1 2 3 4 5। तो जो आंसर आएगा वो हमारे किस में आएगा, जूल्स में आएगा। अगर मैं इसको यहाँ पे किलो जूल में भी कन्वर्ट करूँगा तो हमें यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, 3 जीरो को रिमूव करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे क्या होता है 1 किलो जूल में 1000 जूल्स होते हैं। तो यहाँ पे 3 जीरो रिमूव करेंगे तो ये हमारे यहाँ पे कितना हो जाएगा, 2400 यहाँ पे क्या आ जाएगा, किलो जूल्स आ जाएगा। तो ये हमारे यहाँ पे पोटेंशियल एनर्जी निकल चुकी है, पहले वाले पार्ट का आंसर निकल चुका है। एंड बी पार्ट में हमसे यहाँ पे क्या पूछा गया, power of engine of car. तो पावर का फॉर्मूला हमारे यहाँ पे क्या होता है, work done upon time taken. तो मैंने आपको यहाँ पे पहले बताया था ये हमारा किसके बराबर है, वर्क डन के बराबर है। तो वर्क डन हमारे यहाँ पे कितना निकल के आया, 2400 किलो जूल निकल के आया। तो यहाँ पे लिख लेता हूँ 2400 kilo joule upon time taken हमारे यहाँ पे कितना था, 100 सेकंड का था। तो 100 से डिवाइड करने पे ये हमारे यहाँ पे कितना आ जाएगा, 24 किलो वाट्स निकल के आ जाएगा। कितना आ जाएगा हमारे यहाँ पे, 24 किलो वाट्स, क्योंकि मैंने यहाँ पे जो 2400 लिया था वो मैंने यहाँ पे किलो जूल लिया था। अगर मैं यहाँ पे 24 लाख जूल्स लेता तो आंसर मेरा यहाँ पे किस में आता, वाट्स में आता, ना कि किलो वाट्स में आता। तो जैसे कि मैंने यहाँ पे 2400 किलो जूल लिया है तो मेरा आंसर किस में आएगा, 24 किलो वाट्स में आएगा, क्योंकि मैं यहाँ पे क्या निकाल रहा हूँ, पावर निकाल रहा हूँ। तो होप आपको ये वाले क्वेश्चन का आंसर समझ में आ गया होगा। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।